यार में IPS अधिकारी पर बड़ी काड़वाई चल रही है पुर्णिया के SP दयाश शंकर के कई ठिकानों पर छापे मारी चल रही है विशेस निगरानी की छापे मारी पुर्णिया और पत्ना के कई अस्थानों पर एक साथ चल रही है आई से अधिक संपती मामले में विशेस निगरानी ने मामला दर्श किया था Special Vigilance Unit के डीजी नईयर हसनायन खान के नरदेश पर छापे मारी चल रही है बता दे आपको कि पुर्णिया अस्पी के खिलाफ आई से अधिक संपती मामले में हाल के सालों में यह पहली सबसे बड़ी कारवाई मानी ज़ा रही है चापेवारी में Special Vigilance Unit और आर्थेक अपराधिकाई के सत्तर अधिकारी शामल है समाजवादी पार्टी के संस्थापक मुलायम सिंग यादव का नधन हो गया बता दे कि ग्रुग्राम के मेदान्ता में मुलायम सिंग यादव ने अंतन सांस ली मुलायम सिंग के नधन पर मेदान्ता ने बोलेटन भी जारी किया यसे में बता दे कि बीते कई दिनों से उनकी हालत चलता जनक बनी हुई थी उनकी तबियत में खास सुधार नहीं आ रहा था और आखिरकार उनके नधन की खबर सोंबार को सामने आई सपा सनरक्षक मुलायम सिंग यादव के नधन पर विहार के मुख्य मंतरी नितीश कुमा दे शोक चताया मुख्य मंतरी ने कहा कि मुलायम सिंग यादव का नधन रास्ट के लिए अपूर्णिय शती है मुलायम सिंग यादव देश के वरश्ट समाजवादी नेता थे वे समा पर बीजपी नेता अर्पना यादव ने ट्वीट कर शोग जताया बीजपी नेता अर्पना यादव ने ट्विटर और फेस्बुक के माध्यम से नेता जी के नधन पर शोग व्यक्त किया अर्पना यादव ने लिखा कि मेरे गुरु धर्ती पर पुत्र नेता जी मेरे लिए पताजी आज गौलोक वासी हो गए सत्य है कि धर्ती पर शरीर रूपी जीव नशर है और इस सत्य की वेदना सहन करने की मुझे और नेता जी से फ्रेम करने वाले सभी लोगों को इश्वर शान्ती दे मुलायम सिंग यादव के नधन के बाद मैनपूरी सपा कार्याले में मातम पसर गया कार्यकरताओं ने कहा कि आज उन्होंने अपना भगवान खोया बता दे कि मुलायम सिंग यादव मैनपूरी से ही सांसत थे वही उत्रप्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी देता मुलायम सिंग यादव के नधन पर कॉंगर्स पार्टी के कई नेताओं ने गहरा दुख जताया और कहा कि उनका नधन देश के लिए एक अपूर्णिय शती है यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के संस्थापक और संरक्षक मुलायम सिंग यादव का आज अंतिम संस्कार किया जाएगा अंतिम संस्कार उनके पैत्रिक गाउ से फई में किया जाएगा बता दे कि 82 वर्ष की उम्र में सोमवार को गुरूग्राम की मिदानता अस्पताल में मुलायम सिंग ने अंतिम सासली ऐसे में सपानेता के अंतिम दर्शन करने के लिए कई दिगज पहुँच सकती है पीम नरेंद्र मोदी के भी अंतिम संस्कार में शामल होने की संभावना है वहीं बता दे आपको किट सियम योगी ने सिफ़ाई पहुँचकर मुलायम सिंग यादव को श्रधाजली दी और इसके साथ ही सिफ़ाई में नेता जी के अंतिम संसकार में वी वी आईपी शामिल होंगे लोगसभा के स्पिकर ओम बिर्ला, रक्षा मंतरी राजनात सिंग, जेडियू नेता के सित्यागी और साथ ही व्यार के जिफ़ुची सियम तेचस्वी यादव जारखंड के सियम हेमानतो सोरेन मुला जो है वो भी अंतिम संसकार में पहुँचेंगे और इसके साथ ही वोखिय मंतरी नतीश कुमार की बात करे तो वो कल सेफ़ाई पहुँचेंगे केद्रिये ग्रिमंतरी अमित शाह लोक नायक जैप्रकास नरायन की ज्रेंती पर उनके पैत्रिक गाउ सारन के सताब दियारा जाएंगे और वहाँ दो घंटे तक रहेंगे वारानर्श्री होकर अमित शाह जैपी के गाउं पहुचेंगे और उसी रास्ते दिल्ली लोटेंगे केंद्री ग्रिमंतरी अमित शाह और यूपी के मुख्यमंतरी योगी आधितनात ज्रेपी की प्रतीमा पर माल्यारपन करूंहे शद्धांच्री अर्पित करेंगे सियम हेमंत सोरेन ने काबिनेट की बैठक के बाद कहा कि ग्रामीन जरूरत मंद लोगों के लिए हम सब लोगों को मिलकर काम करना है और जो अब तक 20 सालों में नहीं हुआ वो अब होने वाला है दिल्ली में आजरी के महामंतन के दूसरे दिन तालकचोरा स्टेडियम में आजरी के रास्ती अध्यक्ष के तौर पर लालू यादव की ताज पोशी हुई इस दौरान लालू यादव का पूराना अंदाज देखने को मिला भाशन के दौरान उन्होंने एक कारी करता की गलती पर उसे हरकाया बाद में तालकचोरा स्टेडियम में मौझूद सैक्रों कारी करताओं को संबोधत करते वे लालू यादव ने सीधे तोर पर केंदर सरक चुनाव से पहले विपक्ष को एक जुट होना है और इसके साथ ही बता दे कि आरजेडी का यह खुला अधिवेशन था जुसमें कई राज्यों के पार्टी पताधीकारी शामिल हुए थे जगदरंसेंग की नाराजगी पर तेजस्वी यादव ने साफ कर दिया है उन्होंने कहा है कि कोई नाराजगी नहीं है उन्हें के बेटे राज्ट्रिय कारिकार्णी की बैठक में मौझूद थे लालू यादव के आरजड़ी के रास्ट्रिय अध्यक्ष्य बनने पर बीज़ेपी प्रदेश अध्यक्ष संजे जैसवाल ने तंच कसा उन्होंने कहा कि आरजड़ी परिवारिक पार्टी है लालू यादव के बाद तेजस्वी यादव ही रास्ट्रिया ध्यक्ष होंगे तेजस्वी के बाद तेजस्वी का बेटा पार्टी का सर्वोपरी होगा बिहार लोग सिवा आयोग ने 31 माई को हुए बिहार न्यायक सिवा प्रतियोगिता परिक्षा का परिनाम घोशित कर दिया है मुख्ये परिक्षा में 683 अभियर्थी शामल हुए थे 22 अगस्त से 6 सतंबर तक चले इंटरव्यू में बता दे आपको कि कई अभियर्थी शामल हुए थे और साती अंतिम रूप से सफल 214 उमिदवारों का रिजल्ट घोशित किया गया है और इस परिक्षा में भावना नंदा ने पहला स्थान पाया है जारखंड के सभी नगरपाली काओं का चुनाव 17-2023 में कराया जाएगा यह चुनाव बिना OBC आरक्षिन के होगा यानि पिछ्रा वर्ग को खुले श्रेनी अर्थात अनरक्षित मानते हुए चुनाव करवाई जाएंगे नगरविकास विभाग के लायस प्रस्ताव को सोंबार के हिमत सोरेन काबिनेट में स्विक्रती मिल गई है बीजेपी प्रत्याशी कोसुम देवी ने गुपाल गंज उक्चुनाव के लिए नामनकन पर्चा दाखिल किया केंद्रिये ग्री राज्जी मंतरी नित्यानंद राय प्रदेश अध्यक्ष संजय जैसवाल सुशील मोधी पुर्वस्वास मंतरी मंगल पार्डे सहित कई नेता नामनकन की दोराद मौजूद रहे संजय जैसवाल ने कहा कि भाड़ी मतों से जीत होगी पुर्णिया में सनहाट सेरामिक टाइल्स के एक्स्क्लोसिव शोरूम का भवी उदघातन हुआ या शोरूम बरंगा एनेचे का 30 पोल फैक्टरी के पास है स्काउद घातन शांती देवी कंपनी के एमडी मनोज बर मोड़ा और एक्सी बर्मन के कंट्री हेड संजीव भार्तिये ने पीता काटकर और दीप प्रजलत कर गिया गड़वा जिले के चिनिया थाड़ा इलाके के मुखिया की दबंग गई पर पुर्व मुखिवंत्री और भाजपा विधायक दल के नेता बाबुलार बरादी ने ट्वीट कर उन्होंने कहा कि आदम जनजाती के पांच युगों पर बरबरता बेहती शर्मनाख है यह केवल चिनता जनक ही नहीं बलकि प्रशासन के सबक्ष भी बरी चुनाती है बता दे आपको कि गड़वा जिले में दबंग मुखिया की दबंगई देखने को मिली जहां मुखिया ने अपनी दबंगई देखाते हुए पांच आदम जनजाती युगों को बांध कर पिटाई करने के बाद बाल मुंदन कर दिया गड़वा जिले के मिराल गाउ में बच्चों से विवाद में हुए जगड़े में अगवा कर एक युवक के दोनों पैरों में कील ठोक दिया गया जसके बाद जकमी हालत में उसे सदर अस्पताल में भरती किया गया इसे लेकर मिराल ठाना में आवेदन देकर पेड़त ने नयाई की गुहार लगाई है पेड़त ने आरोप लगाया है कि बाइक सबार युवकों ने उसे अगवा कर जान से मारने की नियत से मार पीट की और दोनों पैर में कांठी ठोक दिया